आज से शुरू हो रहा है झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र 28 जुलाई यानी आज से शुरू हो रहा है। इस मानसून सत्र के दौरान झारखंड सरकार खतियान आधारित स्थानीय नीति, ओबीसी आरक्षण और मॉब लिंचिंग निवारण विधेयक फिर से विधानसभा के पटल पर लाएगी। झारखंड के तत्कालीन राज्यपाल द्वारा स्थानीय व्यक्तियों की झारखंड परिभाषा और ऐसे स्थानीय व्यक्तियों को परिणामी सामाजिक, सांस्कृतिक और अन्य लाभ प्रदान करने के लिए विधेयक 2022, भीड़ हिंसा और मॉब लिंचिंग निवारण विधेयक 2021 एवं पिछड़े वर्गों ओबीसी के लिए सरकारी नौकरियों में आरक्षण की सीमा 27% करने संबंधी विधेयक को वापस करने के बाद राज्य सरकार पुनः इस विषय की गंभीरता को देखते हुए विधेयक को विधानसभा के पटल पर रख सकती है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी नेता सुभाष मुंडा हत्याकांड की जांच के लिए एसआईटी का गठन। झारखंड की राजधानी रांची के दलादली में बुधवार की रात भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी नेता सुभाष मुंडा की गोली मारकर निर्मम हत्या कर दी गई। सुभाष मुंडा की उम्र सैंतीस साल बताई जा रही है। इस घटना में अपराधी मुंह पर मास्क लगाकर उनके ऑफिस घुस गए और अंधाधुंध फायरिंग कर उनकी जान ले ली। इस दौरान सुभाष मुंडा को सात गोलियां लगी थी और मौके पर ही उनकी मौत हो गई। मीडिया की खबरों को माने तो इस मामले की जांच के लिए एसआईटी का गठन कर दिया गया है। एसआईटी का नेतृत्व रांची के सिटी एसपी करेंगे। वहीं जांच में लापरवाही बरतने के कारण थाना अध्यक्ष थाना नगड़ी को निलंबित कर दिया गया है। मीडिया की खबरों को माने तो घटना पर मौजूद लोगों के अनुसार मास्क बंद अपराधी ऑफिस में घुसे, फायरिंग के बाद वहां से भाग निकले। वहीं फायरिंग की शोर सुनकर सुभाष मुंडा के परिजन स्थानीय लोग घटना स्थल पर पहुंचे। झारखंड में तीव्र गति से फैल रहा है आई फ्लू इन्फेक्शन। झारखंड में कई झारखंड के कई इलाकों में तीव्र गति से कंजक्टिवाइटिस फैल रहा है। कई जिलों से इन दिनों इसके मामले लगातार देखने को मिल रहे हैं। इस यह एक संक्रामक बीमारी है। यह आंखों की बीमारी है जिसे आई फ्लू इन्फेक्शन भी कहा जाता है। इस संक्रामक बीमारी से अधिकतर बच्चे संक्रमित हो रहे हैं। झारखंड की राजधानी रांची के सबसे बड़े हॉस्पिटल रिम्स और सदर हॉस्पिटल में इस बीमारी से संक्रमित मरीज काफ़ी संख्या में पहुंच रहे हैं। मीडिया की खबरों को माने तो हर दिन लगभग 40 से 45 मरीज आई फ्लू इन्फेक्शन से पीड़ित होकर हॉस्पिटल के आईओपीडी पहुंच रहे हैं। बता दें कि ये एक संक्रामक बीमारी है और इस संक्रमण से पीड़ित व्यक्ति के संपर्क में आने से यह तेजी से फैलता है।
भारतीय वायुसेना में अग्निवीर वायु भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू। भारतीय वायुसेना में अग्निवीर वायु बनने के सपना देखने वाले उम्मीदवारों के लिए सुनहरा मौका है। भारतीय वायुसेना ने 2024 के अग्निवीर वायु में भर्ती की तिथि की घोषणा कर दी है। भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन गुरुवार से शुरू हो गया। 17 अगस्त रजिस्ट्रेशन करने की आखिरी तिथि तय है। इस भर्ती के लिए ऑनलाइन एग्जाम 13 अक्टूबर से आरंभ होंगे। भर्ती से संबंधित अधिसूचना आधिकारिक website Agnipath Vayu dot C D A C dot I N पर जारी कर दी गई है। बता दें कि 27 जून 2003 से 27 दिसंबर 2006 तक दोनों तिथि को लेकर जन्मे उम्मीदवार भारतीय वायुसेना के अग्निवीर वायु भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। झारखंड में नक्सलियों को सबसे अधिक नुकसान का दावा। पिछले एक साल में झारखंड में पांच इनामी नक्सलियों समेत एक दर्जन नक्सली कमांडर एनकाउंटर में मारे जा चुके हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा नुकसान बड़े कैडरों की गिरफ्तारी और उनके आत्मसमर्पण करने से हुआ है। संगठन ने आत्मसमर्पण करने वाले को गद्दार घोषित कर रखा है। मीडिया की खबरों को माने तो वर्ष 2020 से लेकर वर्ष 2023 के जून महीने तक कुल 1390 नक्सली गिरफ्तार हुए। इनमें कई बड़े नाम भी शामिल हैं, जिनकी गिरफ्तारी से संगठन को बड़ा झटका लगा। बड़े नक्सलियों को टारगेट कर अभियान चलाने की शुरुआत 2020 से शुरू हुई थी। इस दौरान कई बड़े और इनामी नक्सली गिरफ्तार किए गए। वहीं दूसरी ओर माओवादियों से बूढ़ा पहाड़ बुलबुल छीनने के बाद पुलिस और केंद्रीय बलों ने चाईबासा, सरायकेला और खूंटी के ट्राई जंक्शन पर एक करोड़ के माओवादी पतिराम मांझी के दस्ते को खदेड़ने में कामयाबी हासिल की। बारिश कम होने से झारखंड के सात जिलों में बढ़े सबसे अधिक संकट। झारखंड के सात जिलों गढ़वा, पलामू, लातेहार, रांची, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला में स्थिति अधिक खराब है। यहाँ धान की रोपनी नहीं के बराबर हुई है। मीडिया की खबरों को माने तो साहेबगंज जिला में अब तक सामान्य से पाँच प्रतिशत बारिश कम हुई है। एक जून से अब तक पाँच सौ अड़तीस दशमलव छः एम एम बारिश होनी थी, अब तक पाँच सौ दस दशमलव छः एम एम बारिश हुई है। जुलाई में सामान्य वर्षापात दो सौ नवासी दशमलव नौ शून्य एम एम के विरुद्ध अब तक जिला में एक सौ पचासी दशमलव दो एम एम बारिश हुई है। जिला में उनचास हजार हेक्टेयर भूमि पर धन जी धान रोपनी का लक्ष्य है। अब तक बारह हजार छः सौ इकतालीस हेक्टेयर भूमि पर धान रोपनी हुई है।
कई भाषाओं में पढ़ाई कराएगी सीबीएसई। सीबीएसई यानी केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड नई शिक्षा नीति के तहत कई बड़े बदलाव कर रहा है। इसमें एक सबसे महत्वपूर्ण और बड़ा बदलाव है भारत की विविध भाषाओं में शिक्षा देना। इसके तहत सीबीएसई भारत के संविधान अनुच्छेद आठ में शामिल 22 भाषाओं में शिक्षा देने की तैयारी कर रहा है। इसके लिए सीबीएसई ने अपने विद्यालयों से राय मांगी है। सीबीएसई को विद्यालयों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि बहुभाषी शिक्षा को बढ़ावा देना है ताकि शिक्षा का विकास हर स्तर पर पहुँच सके। इसे स्कूलों में कैसे लागू किया जा सकता है और इसमें क्या चुनौतियाँ आएंगी, इस पर स्कूलों को सुझाव देने को कहा गया है। झारखंड पर भी पड़ेगा साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर। झारखंड में मौसम एक बार फिर एक्टिव हो रहा है। झारखंड के कई इलाकों में हल्की हल्की बारिश हो रही है। इस बार बदले मौसम का कारण बंगाल की खाड़ी में बने लो प्रेशर एरिया है। साइक्लोनिक सर्कुलेशन का रास्ता ओडिशा और आंध्र प्रदेश की ओर है, जिसका हल्का असर झारखंड पर भी दिख रहा है। यही कारण है कि आसमान में काले बादल नजर आ रहे हैं और हल्की हल्की बारिश हो रही है। झारखंड में एक जून से 26 जुलाई तक दो सौ अड़तीस दशमलव आठ मिलीमीटर बारिश ही अब तक हुई है। इस समय तक झारखंड में चार सौ पचपन दशमलव नौ मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी। झारखंड में मानसून के आने से अब तक लगभग 48 प्रतिशत कम बारिश हुई है। 28 जुलाई से मौसम एक बार फिर अपना मिजाज बदलेगा और झारखंड के कई हिस्सों में बारिश हो सकती है। राज्यसभा में उठी देश का नाम केवल भारत की मांग। राज्यसभा में गुरुवार को सदस्य नरेश बंसल ने मांग उठाई कि आज़ादी के अमृत काल में अंग्रेजी गुलामी के प्रतीक को हटाकर इस पुण्य पावन धरा का नाम संविधान के अनुच्छेद एक में संशोधन कर केवल भारत रखा जाए। नरेश बंसल ने विशेष उल्लेख में कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले से देश के नाम संबोधन में दासता के प्रतीक चिन्हों से देश को मुक्ति दिलाने का आह्वान किया था। विगत नौ वर्षों में प्रधानमंत्री ने इस दिशा में अनेक कदम उठाए हैं। देश का अंग्रेजी नाम इंडिया शब्द गुलामी का निशानी है। देश का नाम एक ही होना चाहिए। संविधान के अनुच्छेद एक में संशोधन कर देश का नाम इंडिया that is Bharat हटा केवल भारत होना चाहिए। देश को मूल और प्रमाण प्रमाणिक नाम भारत से ही मान्यता दी जानी चाहिए।
देश में कोविड 19 के सामने आए बयालीस नए मामले। देश में गुरुवार को कोविड 19 के बयालीस नए मामले सामने आए, जबकि उपचाराधीन मरीजों की संख्या घटकर एक हज़ार चार सौ बावन हो गई, जो एक दिन पहले एक हज़ार चार सौ उनहत्तर थी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के गुरुवार सुबह आठ बजे जारी ताज़ा आंकड़ों के अनुसार संक्रमितों की संख्या बढ़कर चार करोड़ उनचास लाख पंचानबे हज़ार चार सौ चौंतीस हो गई हैं और मृतकों का आंकड़ा पाँच लाख इकतीस हज़ार नौ सौ पंद्रह है। स्वास्थ्य मंत्रालय की वेबसाइट के अनुसार बीमारी से रिकवर होने की राष्ट्रीय दर अंठानबे दशमलव आठ एक फीसदी है। संक्रमण से रिकवर होने वालों की संख्या बढ़कर चार करोड़, जी हाँ, चार करोड़ चौवालीस लाख इकसठ हजार सड़सठ हो गई हैं और मृत्यु दर एक दशमलव एक आठ प्रतिशत दर्ज की गई है। देश में पिछले नौ वर्षों में घटी प्रतिवर्ष औसतन इकहत्तर रेल दुर्घटनाएँ। देश में वर्ष 2004 से 2014 के दौरान परिणामी रेल दुर्घटनाओं की औसत संख्या प्रति वर्ष एक सौ इकहत्तर थी, जो वर्ष 2014 से 2023 के दौरान औसतन इकहत्तर प्रति वर्ष दर्ज की गई। सरकार ने लोकसभा को यह जानकारी दी। लोकसभा में अरविंद सावंत के प्रश्न के लिखित जवाब में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इसकी जानकारी बुधवार को दी। सरकारी आंकड़ों के अनुसार पिछले नौ वर्ष में परिणामी रेल दुर्घटनाओं की कुल संख्या 638 दर्ज की गई। सरकार द्वारा निचले सदन में पेश किए गए आंकड़ों के अनुसार पिछले नौ वर्ष के दौरान परिणामी रेल दुर्घटनाओं में सात सौ इक्यासी व्यक्तियों की मौत हुई, जबकि इस दौरान 1545 लोग जख्मी हुए। देश को दो हज़ार सैंतालीस तक ऊर्जा के मामले में स्वतंत्र देश बनाने का लक्ष्य। भारत ने दो हज़ार सैंतालीस तक ऊर्जा के मामले में स्वतंत्र होने का लक्ष्य रखा है। यह बात केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने दिल्ली में आयोजित global chemicals and petrochemicals manufacturing hubs in India शिखर सम्मेलन में कही। प्रोग्राम के दौरान उन्होंने कहा कि सरकार ने आज़ादी के 100 वर्ष पूरे होने के अवसर पर वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक ऊर्जा के मामले में आत्मनिर्भर बनने का लक्ष्य रखा है। यह ऊर्जा के मामले में स्वतंत्र बनने जैसा है। वित्त मंत्री ने कहा, हमें याद रखना है कि भारत ने दो हज़ार सैंतालीस तक ऊर्जा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता हासिल करने और 2070 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है। यह लक्ष्य अब तक हासिल नहीं हो सका जब तक कि सभी उद्योग और सभी क्षेत्र इसमें अपना योगदान नहीं दें।
स्टार निशान वाला 500 के नोट को लेकर आरबीआई का बड़ा फैसला। देश भर में करेंसी नोट को लेकर कई तरह की खबरें सामने आती रही हैं। हाल ही में सरकार ने 2000 रुपये के नोटों को चलन से बाहर करने का निर्णय लिया है। इस बीच आरबीआई ने एक ज़रूरी बयान जारी किया है, जिसमें आरबीआई ने स्टार निशान वाले नोट के बारे में जानकारी दी है। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने स्टार निशान वाले नोट की वैधता को लेकर जताई जा रही तमाम आशंकाएं खारिज करते हुए गुरुवार को कहा कि ये नोट किसी भी दूसरे वैध नोट के ही समान हैं। आरबीआई ने बयान में कहा कि गलत छपाई वाले नोट की जगह जारी किए जाने वाले नोट पर अंकित संख्या वाले पैनल में स्टार का निशान जोड़ा गया है। सीरियल नंबर वाले नोटों की गड्डी में गलत ढंग से छपे नोट के बदले स्टार निशान वाले नोट जारी किए जाते हैं। अगस्त माह में एफडी से लेकर आईटीआर तक बदलेंगे नियम। अगर आपको कुछ ज़रूरी काम निपटाने हैं तो तुरंत निपटा लें, वरना अगस्त की पहली तारीख से बहुत सारे नियम बदलने जा रहे हैं। बता दें कि इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की अंतिम तिथि 31 जुलाई है। अगर आपने अभी तक आईटीआर फाइल नहीं किया है तो तुरंत भर दें, क्योंकि एक अगस्त के बाद टैक्स पेयर्स को पेनाल्टी भरनी पड़ेगी। जिनकी इनकम पाँच लाख से ज़्यादा है तो उन्हें पाँच लाख रुपए की पेनाल्टी देनी पड़ सकती है। आरबीआई ने अगस्त के लिए बैंकों में छुट्टियों की घोषणा कर दी है। इस महीने चौदह दिन बैंक बंद रहेंगे, इसलिए बैंक के सारे काम निपटा लें। एक्सिस बैंक एक अगस्त से कैशबैक और इंसेंटिव पॉइंट को कम करने जा रहा है। अब इसमें डेढ़ प्रतिशत ही कैशबैक मिलेगा। बैंक ऑफ बड़ौदा चेक से जुड़े नियमों में बड़ा बदलाव करने जा रहा है। अकीरा रैनसमवेयर को लेकर सरकार ने जारी की एडवाइजरी। देश में स्मार्टफोन की मांग धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। एक आंकड़े के मुताबिक दो दो हज़ार बाईस में लगभग देश में तिरासी करोड़ स्मार्टफोन यूजर हैं। वहीं कहा जा रहा है कि साल 2025 तक देश में 90 करोड़ इंटरनेट यूजर होंगे। लेकिन जितना ज़्यादा इंटरनेट यूज उतना ही डाटा चोरी का खतरा। इसी बीच सरकार ने एक वायरस को लेकर चेतावनी जारी की है। सावधान रहने की सलाह दी गई है। ये बग आपकी निजी जानकारी चुरा चुरा ले रहा है। इस बग का नाम अकीरा है। ये रैनसमवेयर यूजर्स पर हमला कर पर्सनल डाटा चोरी कर लेता है, फिर पैसे की डिमांड करता है। सरकारी agency Indian computer emergency response यानी C E R T I N team ने कुछ दिन पहले सलाह दी है कि इंटरनेट पर नए वायरस आ गए हैं, इससे सावधान रहने की ज़रूरत है। आगे कहा है कि यह वायरस सबसे पहले विंडोज़ लिनक्स सिस्टम पर चलने वाले सिस्टम को निशाना बना रहा है। सीईआरटी ने कहा कि रैंसमवेयर ग्रुप वीपीएन सर्विस के जरिए यूजर के कंप्यूटर के डाटा को एक्सेस ले लेता है। यह विशेष तौर पर उस डेटा पर एक्सेस जल्दी पा लेता है जहां किसी तरह की सिक्योरिटी नहीं लगी हो।